हेलो दोस्तों, visual arts with Vinny में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आज मुझे इतने दिनों बाद आपका स्वागत करके काफ़ी अच्छा लग रहा है और बिल्कुल जानती हूँ मैं तहे दिल से सॉरी बोल रही हूँ कि इतना टाइम हो गया और जो हमारी कंटिन्यूटी मेंटेन थी इतने मंथ से उसको मैंने डिस्टर्ब करी और उसकी ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ मैं हूँ, बिकॉज़ मैं अपना शेड्यूल को शायद मैनेज नहीं कर पाई और इसलिए ऐसा हुआ। बट इट्स ओके। ये वीडियो कब से आधा इसका मैटर बन चुका था लेकिन प्रॉपर नहीं हो पाया था, इसलिए मैं पोस्ट नहीं कर पा रही थी, मैं उसको मींस रिकॉर्ड भी नहीं कर पा रही थी। लेकिन आज मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ा सा टाइम निकाल के हम इसको दें ताकि आप लोगों की जो उम्मीद है मुझे से लेके वो बरकरार रहे। दोस्तों बस थोड़ा सा बात और कुछ दो चार दिन और, और फिर हम लोग जो हमारी कंटिन्यूटी रखते थे उसको मेंटेन करेंगे। तो अगर आप लोग भूल चुके हैं तो एक बार याद दिला दूं, पुनरुत्थान काल से पहले तक का काम मीन्स जो मेडिवियल पीरियड है, गोथिक पीरियड है, वो सब काम हम लोग क्योंकि दिमाग में क्लियर है, अगर भूल गए हैं तो ज़रूर बिल्कुल भूल ही जाते हैं, इंसान हैं हम, तो आप लोग प्लीज़ उस तर्ज को थोड़ा सा और रिकॉल कीजिए, वीडियो को अगर भूल चुके हैं तो वापस देखें। एंड सेकेंडली, अगर ये पहली बार आप ये वीडियो देख रहे हैं तो यही पुराने वालों की आपको जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। पुराने मीन्स कौन-कौन से, रोमन, BYZANTINE, ROMANESQUE, गोथिक, ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं, तो उसको आप पढ़ेंगे तो क्लियर होगा कि अब हमारा समय जो आ गया है दोस्तों वो क्या आ गया है, पुनरुत्थान का काल। बहुत महत्वपूर्ण है, मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण है, है ना। ऐसा हो ही नहीं सकता, कोई भी एग्ज़ाम हो, सिर्फ नेट नहीं बोल रही हूँ, कोई भी ड्राइंग से रिलेटेड एग्ज़ाम हो, अगर वेस्टर्न आर्ट आपका सिलेबस में है तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि पुनरुत्थान का कोई क्वेश्चन ना आए, ठीक है। इतना महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्रांति का समय है ये, और इसलिए मैं तो ये कहूँगी मुझे जितना पता है वो मैं बता रही हूँ, लेकिन ये एक ऐसा टॉपिक है बहुत सारी चीज़ें छूट भी सकती है, ठीक है। कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को कवर कर सके, लेकिन अगर कुछ चीज़ें छूटी है तो अभी भी माफ़ी मांगती हूँ कि वो छूट भी सकती है, है ना, क्योंकि ये बहुत ब्रॉड टॉपिक है, लेकिन मेन मेन कवर करने की कोशिश करिए। इसलिए लास्ट टाइम कहा था कि अब अपना अगला वीडियो होगा आरंभिक पुनरुत्थान को लेके, मतलब पुनरुत्थान का पहले का पीरियड, अभी आके डिस्कस करेंगे। तो ये जो है इस वीडियो में मैं बता रही हूँ, हम लोग आरंभिक पुनरुत्थान काल के बारे में पढ़ेंगे और वो भी पूरा कंप्लीट नहीं हो पाया है, ठीक है।
देखिए चीज़ें बहुत ब्रॉड है, मैंने सोचा था कि इस सेम वीडियो में हम कवर कर लेंगे, लेकिन वीडियो बहुत बड़ा जा रहा था और हुआ भी नहीं था उस उतने तक का आगे का काम, तो इसलिए हम लोग अभी इसमें मूर्तिकला, वास्तुकला ये देखेंगे। चित्रकला जो कि बड़ा है अपने आप में पुनरुत्थान के लिए, सॉरी आरंभिक पुनरुत्थान के लिए, तो वो हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो अब हम थोड़ा सा एक जनरल इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे कि पुनरुत्थान था क्या, है ना। आरंभिक पुनरुत्थान नहीं है, वो हम आगे बढ़ते हुए देखते हैं। पहले हम पुनरुत्थान के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, ठीक है। इन जनरली बहुत लोगों को पता है और इतना भी कोई टफ नहीं है, है ना। अगर विस्तृत है, बड़ा है, डिटेल्ड में है, लेकिन इजी भी है, है ना। चीज़ें अगर समझ आएगी तो हम कवर अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। अब टाइम वेस्ट ज़्यादा नहीं करते हैं दोस्तों, वीडियो को एक बार लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर नहीं किया है तो, ठीक है। अब हम देखते हैं इंट्रोडक्शन। अब ये टाइम कौन सा था, तो ये था दोस्तों फोर्टीन्थ सेंचुरी से सिक्सटीन्थ सेंचुरी का टाइम, ठीक है। ये टाइम आ चुका है। हम लोगों ने देखा बारह सौ तक का समय जो था उसमें हमने गोथिक का काम देखा। लेट गोथिक का जो टाइम था दोस्तों, उसको भी हम बहुत लोग कंसीडर करते हैं early renaissance में, मतलब पहले का पुनरुत्थान में। क्यों करते हैं? बिकॉज़ जैसे आपको जियोटो तो आप भूले नहीं होंगे, इनका काम नहीं भूलें, है ना, कि माबियो के शिष्य के नाम से जाने जाते हैं और बिल्कुल क्रांति कर दी थी उस समय, है ना, काम चेंज में लेके आए थे। और मैंने आपको बहुत बार चीज़ें ये बताई है कि गोथिक और पुनरुत्थान में क्या अंतर है, ये भी अपने पिछले वीडियोज़ में बहुत बता चुकी हूँ, ठीक है। चेंजेस गोथिक पीरियड में आया था नो डाउट, लेकिन क्रांति का जो टाइम था वो पुनरुत्थान में आया था, ठीक है। अब क्यों मैं बोल रही हूँ कि आरंभिक जो पुनरुत्थान काल के जो कलाकार थे वो उनका, उनके ऊपर जो प्रभाव है वो गोथिक का देखने को मिलता था। काफ़ी लोग जो है जियोटो का टाइम को भी ऐसा बोलते थे कि उसकी स्टार्टिंग हो गई, क्योंकि कोई भी चीज़ एकदम से नहीं आती है, ये हम सब समझ सकते हैं, और इसलिए ये जो टाइम पीरियड है मिले जुले थे, ठीक है, एक के बाद। अब आगे ये मेरे जनरल बातें, अब अपन जो थोड़ा सा किताबी ज्ञान लेते हैं उससे और अच्छे से समझते हैं। तो चौदहवीं और सोलहवीं शती के समय जो टाइम था वो क्या था, इटली का, इटली में के मध्य इटली की कला की में जो पुनरुत्थान का लहर चली, means Italy is a place, और वहाँ पे punuruththan ki kala में जो है पुनरुत्थान, renaissance, रेनेसा, उसकी लहर चली धीरे धीरे, है ना। पहले इटली में, मीन्स जो हम बोलेंगे यूरोप के इटली क्षेत्र में ये चीज़ हुई, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, पूरे पश्चिम यूरोपियों के अन्य देशों में भी ये चीज़ फैल गई। प्राचीन कला के अध्ययन, तर्क और स्वतंत्र चिंतन में विश्वास इसका मूल धार था। क्या था कि एक जो आपको थॉट है वो आपको बहुत स्वतंत्रता से सोचनी है, ये नहीं सोचना कि हम मीन्स धर्म के गुलाम हैं उस प्रकार से, ठीक है। कोई देखो मेरी जो कहने की बातें होती हैं उस पर कोई एक उद्देश्य नहीं रहता कुछ, सिर्फ पढ़ने के उससे कि याद रहे इसलिए मैं ऐसा बोल देती हूँ। अगर कुछ गलत भी बोल जाऊँ तो माफ़ी मांगती हूँ, ठीक है। तो हम यही बोलते हैं कि इस समय इनको ये था कि हम सिर्फ उसी के लिए नहीं बने, कला भी जो है सिर्फ उसी के लिए थोड़ी बनी है यार। मतलब अगर हम कलाकृति कर रहे हैं, आर्टिस्ट कुछ बना रहा है, तो वो सिर्फ ये थोड़ी है कि उनको पूजा करनी है वो इसलिए बना रहे हैं, और भी तो चीज़ें होनी चाहिए, और भी तो ये चीज़ होनी चाहिए कि अगर उसका हाथ बन रहा है तो वो हाथ जैसा ही हो, है ना। ऐसा ऐसा ही क्यों सोच रहे हैं कि नहीं वो बस क्राइस्ट, जीसस क्राइस्ट बन रहे हैं या जो अन्य क्रिश्चियन रिलेटेड या रिलीजियस जो चीज़ें हैं बस वो सही से दिख रहे हैं, बाकी कुछ नहीं करना। तो ये चीज़ें मेडिवल पीरियड तक चलती आई थी, लेकिन यहाँ पे अब स्वतंत्र सोच को वो देने लगा। और ये चीज़ देखिए, ये स्वतंत्र सोच वाली बात गोथिक में भी आई थी, है ना, जो हमने जियोटो किमाबियो पढ़े हैं उसमें भी आई थी, आप नहीं भूलिए, ठीक है। करा कला में यह सरलता, सम्मान, भौतिक सौंदर्य की प्रशंसा तथा प्रकृति की निरीक्षण और अनुकृति में व्यक्त हुआ, ठीक है। कैसे कला में क्या हुआ कि एक आर्ट को भी एक सरलता होनी चाहिए, आर्ट को भी अपना एक सम्मान मिलना चाहिए, जो फिजिकल ब्यूटी है, जो दिखता है वो चीज़ भी ज़रूरी है। इन सब चीज़ों में एक चीज़ें दिखने लगी। मनुष्य को इसका केंद्र बनाया गया, मनुष्य को इसका केंद्र बनाया गया मतलब कल तक ईश्वर उसका केंद्र थे, मीन्स जो रिलीजन था वो इसका केंद्र था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब इसका केंद्र क्या बन गया था, मनुष्य, है ना। आ, आगे देखते हैं, इसके कला बाइजेंटाइन कठोरता से बाहर निकली। मेडिवियल जो मैं कब से बोल रही हूँ उसका मेन युग बाइजेंटाइन युग, उसमें जो कठोरता थी, कठोरता इन द सेंस कि उनको ये है कि अगर उनका जैसे फॉर एग्जांपल जीसस क्राइस्ट का ड्रेस है तो वो उनको रेड और ब्लू इसी उसमें बताना है, उससे अलग आप नहीं कर सकते। ऐसी बहुत सारी कठोरता जो क्रिश्चियनिटी धर्म जानते होंगे, और ऑब्वियसली हम सिर्फ वो धर्म क्यों सोच रहे हैं, हम एक इन जनरल धर्म सोचें तो हम यही बोलते हैं ना कि जैसे काले कलर के वस्त्र हम इन्हें भगवान को नहीं पहना सकते, लेकिन ये भगवान है तो इनको काले ही वस्त्र चलते हैं। इस तरह की जो कठोरता जो रिलीजियस चीज़ साबित करती है, एक्सपेरिमेंट नहीं करने हैं, सिर्फ जो चीज़ें बोली गई है, जो बताया गया है, हमेशा से जो सुनते आए कि उनने ये वस्त्र पहने थे, ये इस शेप का होता था, ये ऐसा, वही चीज़ की हम आगे वो कर रहे थे, पैटर्न को फॉलो कर रहे थे। लेकिन पुनरुत्थान में नए नए एक्सपेरिमेंट्स का जन्म हुआ और इसलिए इसका केंद्र मनुष्य बना, रिलीजियस से हटके, है ना। इसमें कला जो कठोरता थी उससे बाहर निकली और मानवीय दृष्टि से अंकित किया गया। यह परिवर्तन सर्वप्रथम जियोटो ने दिखाई दे दिया था। आपको ये बात हम डिस्कस गोथिक में बहुत डिटेल में कर चुके हैं। कुछ समय तक अनेक चित्रकार इसकी अनुकृति भी करते रहे, मीन्स उनको कॉपी करते रहे, फॉलो करते ही हैं वो तो। पंद्रहवीं शती के आरंभ में यह प्रवृत्ति बहुत बलवती हुई। जब 1400 का युग आया, है ना, 1401, 1400, उस समय जो है ये और पावरफुल हो गई। स्टार्टिंग फोर्टीन सेंचुरी मीन्स 1300 के समय से जो चीज़ें थी उससे हम स्टार्टिंग मानते हैं। देखिए at the end of the Gothic उससे ही हम लोग पुनरुत्थान को शुरू मान रहे हैं, ये आप देखें। लेकिन पंद्रहवीं शती तो आई तो तब तब का समय आप समझिए मासचियो, माइकल एंजलियो, डोनाटेलो, लियोनार्डो, राफेल, ये सब का टाइम आया तो उस समय ये बिल्कुल पावरफुल हो गई, बहुत ज़्यादा बलवती हो गई और मासचियो इसका अगुआ बना। अगुआ दैट मीन्स स्टार्टिंग करना है ना, मीन्स क्योंकि वही early renaissance के मेन आर्टिस्ट, मेन पेंटर के नाम से जाने जाते हैं, तो उसने उनका अगुआ किया। इसे ये इसमें हम क्वाट्रासेंटो कहा जाता है 1400 के पश्चात का वर्ड। दैट मीन्स देखिए अब आप लोगों को ये चीज़, ये ये टर्म बहुत जगह पढ़ने में आएगी, इसलिए बता दूं एक सेकेंड। हम्म क्वाट्रासेंटो क्या होता है, ये वाला क्वाट्रासेंटो। तो जो 1400 के बाद का पीरियड होता है वो क्वाट्रासेंटो युग में आता है और यही युग है जो हम क्या बोल रहे हैं, पंद्रहवीं शती का युग है ना, वही वाली चीज़ 1400 के बाद का, फोर्टीन सेंचुरी के बाद का युग नहीं, फिफ्टीन सेंचुरी के जो बाद का युग है वो क्वाट्रासेंटो युग होता है और यही युग में renaissance पनपी। ठीक है, तो ये टर्म बहुत बार आती है बुक्स में और वो चीज़ की क्वाट्रासेंटो क्या है, तो क्वाट्रासेंटो यही है चौदह सौ के समय का, पंद्रहवीं शती के बाद का समय जो है क्वाट्रासेंटो कहलाता है। आगे देखते हैं, in the middle age, sorry मध्य युग में ईसाई कला ने पूरे यूरोप को अपनी चपेट में ले लिया था। मीन्स देखिए मध्य युग में आपको पता ही है ईसाई कला, Christian art total means Byzantine, इन सबको भी लेंगे, वो अपने उसमें आ गए थे। धार्मिक संस्थान शक्तिशाली हो गए थे, बहुत शक्तिशाली, और कला का उपयोग सिर्फ धर्म को बढ़ावा देने के लिए किया जा रहा था। देखिए ये जो अब लिख रखा है, लिख रखा है मैंने, वो यही है जो मैं आपको कब से बता रही हूँ। renaissance का जो, अगर आप लोग स्टार्टिंग से वीडियोस देख रहे हैं तो आपको पता है कि renaissance को तो मैंने कितनी बार आपको रिकॉल करवा ही दिया है कि अब वहाँ पे ऐसा होगा। तो यही चीज़ें हैं कि जो भाई कल तक कला धर्म बहुत शक्तिशाली था, लेकिन अब है ना, कल तक कला को सिर्फ धर्म का उपयोग के लिए यूज़ में आया था, आया करता था। इस युग में धर्म युद्ध समाप्त हो गया था। इस युग में जो है एक धर्म से जो चीज़ थी वो चीज़ को कम कर दिया था, समाप्त तो नहीं बोलेंगे लेकिन कम कर दिया था। कलाकारों ने धीरे धीरे कला के प्रकटीकरण में रुचि खोना शुरू कर दिया, जो धर्म के नैतिक नियमों द्वारा संचालित था, है ना, जो एक धर्म के नैतिक नियम से उसमें उनने रुचि खोना बंद कर दिया। दैट मीन्स कि वो क्या बोल रहे थे कि कला जो यूज़, कला का यूज़ किस लिए होता है, कला का यूज़ धर्म के प्रचार के लिए होता है। धर्म में जो नैतिक नियम मीन्स जो मॉरल रूल्स बने गए हैं उसी लिए होता है। ऐसा मतलब वो है तो उस चीज़ में उनको अब इंटरेस्ट कम होने लगा कि क्या है मीन्स वी आर artist. और आप आप खुद सोचिए, हम सब कला से जुड़े हुए लोग हैं, अगर हम हमेशा हम लोग जब ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशंस में पढ़ते हैं तब हम लोग अपने टीचर्स की मानते हैं, बिल्कुल हम लोग क्योंकि सीख रहे हैं वो, लेकिन आफ्टर दैट एक स्टेज ऐसा आता ही है ना हमको भी कि हमको अब अपने हिसाब से काम करना है, तभी हम एक आर्टिस्ट, सफल आर्टिस्ट कहलाएंगे। तो यही चीज़ हो गई इनमें भी कि जब इनने ठीक है तब तो इनने काम किया है ना, सीखा होगा जब भी, लेकिन एक स्टेज ऐसा आ गई कि नहीं अब हमको इसमें कोई रुचि ही नहीं रही है, अब हमें कुछ और करना है, नहीं तो हमारा जीवन सार्थक नहीं होगा। तो वही चीज़ें उनको लगी और उन्हें स्वतंत्रता की भावना वो महसूस करने लगे। उन्होंने महसूस किया कि ईसाई धर्म और पश्चिमी संस्कृति सब कुछ और अन्य संस्कृति के लिए बहुत कुछ नहीं है, है ना। मतलब उनने ये सोचा कि सिर्फ जो हम आज एक रिलीजन एटमॉस्फेयर डेवलप हो गया था, जो प्रेशर और ईसाई धर्म का और जो बोलेंगे हम पश्चिमी थॉट, जो वो चीज़ें जो डेवलप हो गई थी, वो इनने ये सोचा कि यही सब कुछ नहीं है, अन्य संस्कृति के भी लोग हैं जो उस चीज़ को नहीं इतना समझ पा रहे लेकिन उनको करना पड़ रहा है। तो इस चीज़ के लिए इसलिए कहते हैं क्रांति का युग, ठीक है। प्राचीन संस्कृति की महिमा समझ में आई थी और यूनानिया और रोम लोगों की कला, साहित्य, दर्शन को फिर से पढ़ा गया था। देखिए इंडियन renaissance आपने पढ़ा होगा बहुत अच्छे से, क्या किया था उसमें, प्रतिकृतियाँ तैयार की थी, है ना। जब लेडी हरिंगम आए थे उन्हें भी नंदलाल बोस, असित कुमार हलदार, इनके से अजंता बाग, है ना, और जोगीमरा, इनकी प्रतिकृतियाँ तैयार की थी। ये आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा है। क्यों करी थी ये? क्यों? क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था कि हमारी कला कहीं लुप्त हो गई है, हम सिर्फ इसी में ब्रिटिशर्स के दबाव में और उनको अनुकृति करके हम अपना जो ओरिजिनल चीज़ें थी, जो मूल तत्व है, वो चीज़ें हम गायब कर रहे थे, ठीक है। तो उसकी वापस अनुकृति हुई है ना, पुरानी शैलियों की मिनिएचर्स, तो उस उनका काम जब वापस करा तो वो पुनरुत्थान कहलाया। सेम यहाँ पे भी जब पुनरुत्थान हुआ तो कुछ चीज़ तो बेस ली होगी, कुछ चीज़ तो कॉपी किया होगा। तो वो वही चीज़ है कि उनको याद आया कि यूनानी और रोम, है ना, आप आपको याद होगा मैंने बताया था कि जियोटो किमाबियोए, रोम और यूनान वो भी विजिट किए थे और फिर उनकी उसका जो प्रभाव था वो उनके काम में पड़ा, ठीक है। क्योंकि उस समय जो बाइजेंटाइन और मेडिवियल तक का जो आर्ट था उस वो ग्रीक और यूनान के समय का, सॉरी ग्रीक रोम इसके समय के सामने कुछ भी नहीं था ड्राइंग की दृष्टि से लेके, ठीक है, वो सिर्फ रिलीजियस के लिए था। तो वही चीज़ें renaissance में अगर पूछा जाए कि वो किस चीज़ की का पुनरुत्थान हुआ है, उनने किस चीज़ से प्रेरणा ली है, तो वो यूनान और रोम की लोगों की जो कला है उसके लिए भी प्रेरणा उनने वहाँ से ली।
है ना, साहि उस समय की जो कला थी, साहित्य, उसको फिर से पढ़ा गया और इसलिए इस युग को पुनरुत्थान कहा गया। प्राचीन संस्कृति के बेहाल करने की एक प्रचंड लहर अच्छी तरह से शिक्षित दुनिया में बह गई थी। मीन्स उस जो जो भी उस समय का जो एजुकेशन वर्ल्ड था उसमें भी ये हो गया था कि भाई प्राचीन सभ्यता को हमको स्टडी करना चाहिए। प्राचीन संस्कृति को बहने की एक प्रचंड लहर, ठीक है, यह नवजागरण की लहर थी और इसलिए नवजागरण हुआ। जागरण हुआ किसका? पुराने वाली चीज़ का ही फिर से हुआ। अब देखिए पुनर्जागरण का अर्थ मतलब पुनर्जन्म, शास्त्रीय कला के पुनरुद्धार की अवधि, मनुष्य को एक नए प्रयोग करने की स्वतंत्रता और स्वतंत्र रूप से अपनी स्वतंत्र की छवि को फिर से परिभाषित करने की आवश्यकता थी। मीन्स इस समय क्या था, मनुष्य को स्वतंत्र रूप से अपनी कल्पनाएं करनी है, स्वतंत्र रूप से काम, अपनी छवि को फिर से, मीन्स जो भी उनके मन में आ रहा है उसको फिर से रीडिफाइन करना, वो वाला काम पुनरुत्थान है, है ना। एक आम भाषा में तो हम इसको पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, बस वही है, उतना ज़्यादा लोड उस पर लेना ही नहीं है। यह इसके लिए प्रयास कर रहा था। इस युग के दौरान की गई कई खोजों के कारण वैचारिक क्रांति की गति बढ़ गई। ऐसी बहुत खोज हुए थे और इसलिए उसको क्रांति का युग कहा जाता है। अब 1454 में आप सब जानते हैं प्रिंट मेकिंग की खोज हुई थी, है ना। अब देखिए आगे बहुत जगह ऐसा होगा एडी नहीं लिखा आएगा, दैट मीन्स अब देखिए अब एडी का ही युग चल रहा है, जिस युग में हम रह रहे हैं वही युग चल रहा है, तो जिस दिन विदाउट एडी के डेट हुआ दैट मीन्स वो एडी वाला ही डेट है, ठीक है। अब मैं क्योंकि renaissance में पहले ही बहुत कन्फ्यूजन्स आएंगे, बहुत विस्तृत है, तो इसलिए अब ये सब वाली चीज़ों को अब थोड़ा सा हम उससे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। प्रिंट मेकिंग की खोज की गई थी। यह कला पेंटिंग के साथ साथ विकसित हुई और पुनर्जागरण काल की एक अनोखी विशेषता हुई। मतलब इसी समय पे प्रिंट मेकिंग भी हुई थी और ये कला पेंटिंग के साथ साथ विकसित हुई, तो इसलिए पुनरुत्थान काल की एक और विशेषता भी बन गई है, ठीक है। प्रकाश और छाया पर महारत हासिल करते हुए, मीन्स जो डार्क और शेड वाली बात है वो, सॉरी लाइट और शेड वाली जो बात है उस पर महारत हासिल करते हुए चित्रों को बनाने की कोशिश की गई। जो हम आगे पढ़ेंगे उसमें आप देखेंगे कि चाहे वो मूर्ति कला हो, sculpture हो और सॉरी पेंटिंग हो, सब में एक डार्क और शेड वाली चीज़, लाइट और शेड वाली चीज़ दिखेगी हमको, पर्सपेक्टिव्स दिखेंगे हमको। तो ये सारी चीज़ों में एक मास्टरी हासिल करने वाली बात यहाँ पे की गई है। एक मिनट। वॉल्यूम, जो वॉल्यूम होता है किसी भी चीज़ का, उसकी गोलाई, उसमें मतलब एक भ्रम पैदा करती है, एक इल्यूजन दिखता है, एक थ्री डी पन दिखता है, वो सारी चीज़ें हमको अब इस काम में दिखेगी। हम जो चाहे वस्त्रों की सिकुड़न की बात करें, चाहे उसका, उसके फेस की एक्सप्रेशंस, भाव की बात करें, ठीक है, वो सब चीज़, राउंडनेस की बात करें, वो सब चीज़ें अब पुनरुत्थान में दिखेगी।
और कला को अपने मूल सिद्धांतों में सही रूप से पुनर्जीवित किया गया था। यही कारण है कि वह कला के पुनर् पुनर्जागरण के युग में, के रूप में प्रसिद्ध हुआ, ठीक है। एक मूल रूप, जो बेसिक रूप कला का होना चाहिए, जो कि मध्यकाल में छूट गया था, धर्म को ऊपर कर दिया था, वो चीज़ ने अब पुनरुत्थान में फिर से देखी। ग्रीक ने शास्त्रीय युग के दौरान इस तरह का एक दृष्टिकोण रखा है। रोमनों ने भी सभी बारीकियों को चित्रित किया था। आपको याद होगा ग्रीक रोमन बहुत अच्छे से पढ़े हुए हैं, है ना, ये सब इसमें ज़्यादा डिस्कस करने की बात नहीं है। अंतिम चरण के दौरान यानी मध्य युग में, ठीक है, ग्रीक युग, रोमन युग, मध्य युग में केवल धर्म के मामलों को चित्रों में संभाला गया था, ठीक है। ग्रीक रोम में सब कुछ उनने बहुत बारीकी से किया था, एनाटॉमी वगैरह, वस्त्रों की सिकड़न ले लो आपके, कितना गजब था, है ना, मतलब कितना ही गजब था, हम कहते हैं बहुत, लेकिन मेडिवियल पीरियड में ये चला गया था। व्यक्तिगत चित्रण लगभग गायब हो गया था और उसके स्थान पर कलाकारों ने केवल ऐसे रूपों और चेहरों को चित्रित किया जो दिव्य शक्तियों का संकेत प्रदान करते थे। इसके अलावा इस समय में चित्र का पुनरुत्थान हुआ था, ठीक है। तो यही चीज़ें हैं, उनने वही चीज़ पेश करी थी, एक ही एक चीज़ को दो तीन बार लिख दिया ताकि समझ आ जाए। अब देखिए इटली में पुनरुत्थान, renaissance इन इटली, हमने कहा सबसे पहली लहर इटली में फैली, तो कैसे एक बार देखें। टस्कनी फ्लोरेंस के अनेक कलाकार अंतिम gothic शैली में संतुष्ट नहीं थे। देखिए टस्कन जो फ्लोरेंस के बहुत सारे आर्टिस्ट थे जो वो लास्ट की gothic शैली, मैं जियोटो के टाइम की बात नहीं कर रही हूँ, मैं उसके भी बाद की बात कर रही हूँ जो लेट मेडिवियल पीरियड कहते हैं, जिसको लेट gothic पीरियड था, है ना, उस समय का, उसमें वो लोग संतुष्ट नहीं थे, है ना। संभवतः उनने क्या किया, जो पूर्ववर्ती टस्कन कलाकार जियोवानी पिसानो, आप नाम जान चुके हैं, है ना, आ, मतलब कि माभियो के बाद ही जस्ट पिसानो, जियोटो के पहले का टाइम था वो वाला, तो उनने क्या किया, जियोवानी पिसानो से प्रेरणा ली और उनकी कला प्रवृत्ति कुछ समय के पश्चात की फ्लोरेंटाइन चित्रकला में मिलती थी, जबकि मासाचियो ने अपनी शैली के निर्माण में किससे, जियोटो से प्रेरणा ली थी। देखो आप बोलते हैं, मैंने जियोटो जब पढ़ाया था तब भी कहा था यही वाली चीज़ कि मासाचियो, माइकल एंजेलो, इनने भी जियोटो इतने महान थे कि उससे उनके काम से प्रेरणा ली थी। भले renaissance का वर्क बहुत बेस्ट था, लेकिन फिर भी प्रेरणा पहले से ली गई थी। इसलिए असंतुष्ट टस्कन कलाकार, जो मीन्स टस्कन के आर्टिस्ट थे जो असंतुष्ट थे, उन्हें प्राचीन शास्त्रीय कलाकारों से प्रेरणा न लेकर मध्यकालीन कलाकारों से ही प्रेरणा ली थी। दैट मीन्स प्राचीन शास्त्रीय मतलब जो ग्रीक रोमन है उनके आर्टिस्ट से प्रेरणा नहीं ली थी, प्रेरणा उन्हें किनसे ली थी, यही मध्यकाल के, मध्यकाल के कलाकार इन द सेंस, हमने अदर पीरियड्स तो पढ़े नहीं हैं, हम इसको आ, सिर्फ विद्वानों के नवीन मानवतावादी दृष्टिकोण एवं प्रजातांत्रिक ने ही कला को प्रभावित किया। इस प्रकार इस आंदोलन में नवीन और प्राचीन दोनों का समन्वय हुआ। अब देखिए हमने क्या कहा, ग्रीक और रोम का भी प्रभाव था, लेकिन इनने जो प्रेरणा ली वो किससे ली, वो मध्यकालीन लोगों से भी ली। तो हम पुनरुत्थान को किस तरह की कला बोल सकते हैं, मीन्स किस तरह के आंदोलन बोल सकते हैं, जिसमें नवीन, नवीन इन द नवीन मतलब न्यू, न्यू क्या जो अभी का हमारा मेडिवल पीरियड गोथिक पीरियड कहेंगे, गोथिक के भी प्रभाव पड़ा, क्यों? क्योंकि उन आर्टिस्ट से प्रेरणा ली। और प्राचीन, प्राचीन मतलब जो गो ग्रीक और रोम, उनके, उनका भी प्रभाव पड़ा क्योंकि उनकी भी चीज़ों की अनुकृति की, तो इनका समन्वय कहलाता है। और इसलिए गिबर्टी और डोनाटेलो, जो कि अभी हम early renaissance के आर्टिस्ट पढ़ेंगे, उनका मीन्स उनको समन्वयवादी कलाकार कहा जाता है। इनका लक्ष्य केवल ये नहीं था, रोमन सभ्यता के पतन के पूर्व शास्त्रीय कला का जो प्रतिष्ठा थी उसे पुनः प्राप्त करना चाहते थे, इस हेतु वे प्राचीन गरिमा को जगाने का प्रयत्न कर रहे थे। इस लाइन का क्या मतलब हुआ, जैसे देखिए रोम जब तक था, रोम का राज्य था, तब तक कला बहुत पनपी, ये हमको पता था। लेकिन हम ये मानते हैं कि जैसे मेडिवल पीरियड चालू हुआ तब कला नहीं सिर्फ धर्मी पनपा, है ना, भले कलाकृति बहुत अच्छी बनी, बहुत सुंदर तरीके से मोज़ाइक के वर्क्स हुए, बहुत सुंदर तरीके से चर्च बने, है ना, पेंटिंग्स भी बनी, म्यूरल्स बने, सब कुछ बना, लेकिन उसका उद्देश्य एक ही था, धर्म, और धर्म ही पनपा, कला दब गई थी, कला ख़त्म कम हो गई थी। तो उनका, इनका उद्देश्य ये था कि जब रोम पत, रोम का पतन हुआ था उससे पहले, मतलब ग्रीक और रोम का पीरियड, उस समय की जो कला है उसकी जो प्रतिष्ठा है वो वापस हम पाएँ, है ना, और इसलिए वो लोग जो है उस पुरानी गरिमा को भी जगाने की कोशिश कर रहे थे। और नई चीज़ तो है ही, उसको तो वो ले ही रहे हैं जो गोथिक वालों ने भी काम किया। जैसे जैसे कलाकार प्रयोग करते गए उन्हें प्राचीन कला की गंभीरता का अनुभव हो गया। पहले तो क्या था, जैसे गिबर्टी हैं, ये भी हैं, तो ये लोग क्या करते थे, करे थे, इनने ऐसा सोचा नहीं था। ये क्या बोलने का मतलब यही है कि जैसे इनने सोचा नहीं था कि हम इतना प्राचीन उसको भी, ठीक है, वो लोग क्या चाह रहे थे कि हमको स्वतंत्र भाव में काम करना है और हमें ये जो लेट मेडिवल पीरियड के आर्टिस्ट हैं, टस्कनी आर्टिस्ट हैं, उसका काम नहीं जम रहा है, है ना, उनका काम नहीं जम रहा है, तो हम क्या कर रहे हैं, हम उससे पहले वाले जो आर्टिस्ट है, पिसानो है, जोटो है, हम उनकी चीज़ की प्रतिकृति करते हैं, हम उनको फॉलो करते हैं, शायद काम बनेगा। लेकिन फिर धीरे धीरे जब उनने उसको ग्रीक रोम, रोमन के पतन से पहले को स्टडी किया, तब उनको ये पता चला कि नहीं भाई, धीरे धीरे उनको मतलब इतना पता चलने लगा कि यार मेन तो यही था, ऐसा होता है ना। तो वो उनने अनुभव किया कि नवीन प्रयोग मीन्स जो मेन हम एक्सपेरिमेंट न्यू कर रहे हैं वो तभी सफल होगा जब हम पुराने नियम का ज्ञान लेंगे, जब हम आ, क्या बोलेंगे, एक तरह से बोलूँगी कि जो मूर्तियाँ बनी हैं, ग्रीक की मूर्तियाँ बनी हैं, डिस्कस थ्रोअर बना है, है ना, आपने देखा ही ये सबने, तो उसमें जो पोस्चर है बॉडी का, अगर हम उसको स्टडी नहीं करेंगे तो आगे अगर हमें कुछ नया काम करना होगा, मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ, है ना, उनने ऐसा नहीं बोला, लेकिन एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। उस समय की स्टैचू को याद कीजिए आप, जो हम सब पढ़ चुके हैं, है ना, यंग इन्फेंट कैरिंग हर्म्स, वो जो वो वाला sculpture है, ऐसे बहुत सारे हमने देखे हैं। तो उनकी स्टडी जब तक हम नहीं करेंगे तब तक हम आगे नवीन प्रयोग नहीं कर पाएंगे। ये धीरे धीरे उनको पता चला, पहले उनने नहीं सोचा था, है ना, कि चलो यही करते हैं तो इसी तो इस यही हमारी क्रांति है, लेकिन वो धीरे धीरे वो यही साबित हुई। मूर्ति शिल्प गिबर्टी ने कला इतिहास को तीन भाग में बांटा। गिबर्टी एक महान मूर्ति शिल्प, इसके बारे में हम आगे पढ़ने वाले, इन्हें तीन भागों में बांटा। क्या बांटा? ये पुराना टाइम विट्रुवियस और प्लिनी, ये एक रोमन स्कॉलर्स हैं, है ना, इतिहासकार हैं, उनके समय का जो टाइम है वो एक पहला युग था, एंशिएंट प्राचीन युग जिसको, ये किसके अनुसार है? गिबर्टी के अनुसार। दूसरा मध्यकाल से संबंधित जो हमारा रिलीजियस, और तीसरा जो है वो पुनरुत्थान का समय जो कि तेरह सौ से चालू हो गया था, मतलब फोर्टीन सेंचुरी से। तो ये तीन भागों में उसने बांट दिया था। किसने बांट दिया था? गिबर्टी ने, ठीक है। तो एक रोमन वाला पीरियड, उसको एंशिएंट बोल दिया, दूसरा मध्यकाल वाला पीरियड बाइजेंटाइन क्रिश्चियनिटी वाला, और तीसरा पुनरुत्थान वाला। ये तीन पीरियड में बांट दिया। और वो सही भी है। क्यों सही है भाई? क्योंकि यही तो चीज़ है, कला भी इसी चीज़ में बटी हुई है, प्रारंभ प्राचीन अलग, मध्य अलग, और जो अब ये renaissance है, यहाँ से एक तरह से मॉडर्न चालू हो रहा है, तो वो वाली चीज़ अलग, ठीक है। तो renaissance पीरियड को सभी हम लोग जानते हैं बहुत अच्छे से, तीन भागों में क्लासीफाई करा है उसको, पुनरुत्थान को, आरंभिक पुनरुत्थान, चरम पुनरुत्थान और उत्तर पुनरुत्थान, मतलब लेट renaissance. आरंभिक पुनरुत्थान हम पढ़ेंगे तेरह सौ से पंद्रह सौ अप्रॉक्स का टाइम आरंभिक पुनरुत्थान, उनके आर्टिस्ट हम देखेंगे। फिर है चरम पुनरुत्थान काल पंद्रह सौ से पंद्रह सौ पचास, कहीं पंद्रह सौ तीस उनतीस भी कहते हैं, है ना, वो डिपेंड करेगा आपके उस पर क्वेश्चन, अप्रॉक्सीमेट बता रही हूँ बस मैं। और उत्तर पुनरुत्थान का जहाँ पे रीतिवाद चलने लगा था, मतलब है ना, रीतियाँ, रीति रिवाजों को ज़्यादा महत्व देने लग गया था, तो वो वाला टाइम लेट renaissance बोलते हैं जिसको, पंद्रह सौ पचास से सोलह सौ का समय है, और इसलिए यही वही पीरियड है जिसको मैनरिज्म और रीतिवाद भी कहा जाता है, ठीक है। आगे पढ़ेंगे इसको, इसमें अभी लोड मत लीजिए। अभी जो हम पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ेंगे आरंभिक पुनरुत्थान काल, early renaissance पीरियड तेरह सौ से पंद्रह सौ के बीच में। उससे पहले का समय भी उसको आ, माना जाता है कहीं कहीं, लेकिन ये मेन वही टाइम है, ठीक है। और तेरह सौ आप देख लो, मतलब कि गोथिक था, ठीक है, जो ठीक है, तो देखते हैं क्या है। लगभग 1400 से 1500 इटालवी चित्रकारों ने, मतलब इटालियन पेंटर्स ने शरीर रचना ज्ञान मतलब बॉडी एनाटॉमी, परिप्रेक्ष्य मतलब पर्सपेक्टिव का यूज़ अंतरिक्ष के मामले मीन्स अंतरिक्ष नहीं है ये स्पेस डिवीज़न है ये, है ना, आपका जो कॉम्पोजिशन है, संयोजन है, उसमें क्या स्पेस डिवीज़न है वो ट्रांसलेशन में शायद गड़बड़ हो गई। आधुनिक चित्रकला की नींव रखी। ये सब चीज़ों की स्टडी करी उनने, कैसी फिगर एनाटॉमी होनी चाहिए, कैसा पर्सपेक्टिव होना चाहिए, कैसा स्पेस डिवीजन होना चाहिए, कॉम्पोजिशन, हम सब पेंटिंग से रिलेटेड हम ये टर्म्स बहुत भली भांति जानते हैं, लेकिन उस समय ऐसा नहीं होता था। उस समय ये सारी टर्म्स मतलब उनके लिए नई थी, लेकिन उसकी स्टडी करी उनने कि अगर हम पेंटिंग कला को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो इनकी स्टडी बहुत ज़रूरी है। कलाकारों ने इसे केवल पेंट या छेनी के लिए पर्याप्त नहीं किया, मीन्स पेंट करना छेनी से उस वहाँ तक ही नहीं रखा, बल्कि ये सब चीज़ों का स्टडी किया। उन्होंने विज्ञान और इंजीनियरिंग की दुनिया में भी रहने का साहस किया। मीन्स उन्हें आर्ट को आज आप देखेंगे तो कला सिर्फ कला तक नहीं है, है ना, हम देखेंगे with the help of art we are doing the engineering, है ना, आ, हम डिज़ाइनिंग के उस पर जा रहे हैं, हम कुछ बहुत चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, है ना, इंजीनियरिंग में जा रहे हैं, साइंस में जा रहे हैं, लेकिन कला भी तो है उसमें ना, इंटरडिसिप्लिनरी जब आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको समझ आएगा। तो वही चीज़ है, उस समय ऐसा नहीं हो सकता था, उस समय कला सिर्फ कला के लिए, धर्म तक के लिए थी, लेकिन ये सब चीज़ें जो इन्हें पर्सपेक्टिव, एनाटॉमी, इसको स्टडी किया तो ये लोगों ने साहस करी विज्ञान इंजीनियरिंग में भी घुसने की, ठीक है, उसको लेके। अब ये तो ऐसे ही थोड़ा सा है, देख लो आप, ये सब आर्टिस्ट अगर नहीं पढ़े तो मतलब ये early renaissance है, है ना, मतलब आपने अधूरा किया। ये आर्टिस्ट तो कैसे भी पढ़ने ही पढ़ने, और भी बहुत हैं। और दूसरी चीज़ आप बोलेंगे कि इस आर्टिस्ट को याद करने की ट्रिक क्यों नहीं है, क्योंकि ये मुझे मुझबानी ढंग से याद हो जाते हैं, क्योंकि हम इनको इतनी बार पढ़ते हैं, इसलिए ये वाले की कोई मेरे पास ट्रिक नहीं है, आपको बनानी तो आप बना सकते हैं कुछ तो भी, लेकिन ये एक मुख्य है, ये मुख्य नाम तो ज़रूरी है, छूटे हों तो भी हो सकता है, है ना, कुछ एक आध नाम छूटे हों वो आगे हो सकता है आगे पढ़ लें, लेकिन यहाँ पे Brunelleschi very important, Alberti, Donatello, Ghiberti, Masaccio, Botticelli, Verrocchio, Ghirlandaio, Perugino, ये सारे नाम जो हैं छोटे छोटे नाम हैं, लेकिन इनको कभी भूलना मत कि ये इन्हीं के, ठीक है। अब हम देखते हैं वस्तु का शिल्प, architecture सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं, और इसमें कुछ आर्टिस्ट हैं, आर्किटेक्ट हैं, मेन हैं ये दोनों, अल्बर्टी, ब्रुनेल्ची। तो इसको याद इसी तरह से ऐसे किया कि ए बी पॉट ऑगस्ट जीवी, है ना, ए बी पॉट ऑगस्ट जीवी, तो ये कुछ नाम है, अल्बर्टी, ब्रुनेल्ची, पॉटगियानी, ऑगस्टिनोडी, जियोग्रियो और वितोनी। ये मीन्स अगर आए भी कभी तो ये early renaissance के वास्तुकला थे, वास्तुकार थे, इसको आप याद रख सकते हैं। डिटेल में तो हम ये कुछ दो तीन पढ़ने वाले हैं।
है ना। और भी वास्तुशिल्प पढ़ेंगे पर अभी आप ये डिटेल देख लीजिए। फिलिप्पो ब्रुनेल्ची, ब्रुनेल्ची कौन है ये? फिलिप्पो ब्रुनेल्ची इम्पॉर्टेंट। देखिए, यह न केवल एक प्रसिद्ध मूर्तिकार थे बल्कि उसने खुद को एक वास्तुकार के रूप में भी अर्जित किया था। किसने? फिलिप्पो ब्रुनेल्ची ने। आ, थे। यह वह था जिसने फ्रांस में कैथेड्रल गुंबद की इंजीनियरिंग समस्या को हल किया। फ्रेंच में जो गुंबद बनते थे, अभी भी बन रहे थे, गोथिक में भी देखा आपने, उनकी जो समस्या थी, मीन्स उसका जो बनाने की के पीछे साइंस था, उसकी समस्या को हल किया किसने? ब्रुनेल्ची। कभी भूल के भी मत भूलिएगा, बहुत बार क्वेश्चन आ सकता है ये, और उसको अपन डिटेल में देख रहे हैं कैसे हल किया। एक ये काम बस याद रखिएगा कि जो गुंबद डबल डोम, डोम वाला जो प्रॉब्लम था उसको किसने दूर किया, तो द ओनली ब्रुनेल्ची। यह भवन वास्तु के विस्तार तथा परिप्रेक्ष्य के नए विज्ञान के भी प्रवक्ता थे। पर्सपेक्टिव और जो बोलेंगे कि वास्तुशास्त्र वाला जो ज्ञान था वो वाली, हाँ, वास्तु का जो विस्तार था एक architecture को लेके और पर्सपेक्टिव को लेके, उसका ज्ञान भी ब्रुनेल्ची ने ही दिया था। और यही चीज़ है जो मैं अभी आपको पहले बता चुकी हूँ कि इन लोगों ने इंजीनियरिंग साइंस में घुसने की हिम्मत की। उसने परिप्रेक्ष्य पद्धति को एक वैचारिक पृष्ठभूमि प्रदान की। उन्हें एक जो पर्सपेक्टिव मेथड दिया, आज तो हम लोग इन जनरली बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं, लेकिन उसको बेस किसने दिया? जैसे हम माइकल एंजेलो का बोलते हैं कि उनने एनाटॉमी जब भी हम फिगर कंपोज करेंगे तो सेवन एंड हाफ रखते हैं, तो वो किसने दिया था? तो वो उनने उस समय दिया था, है ना, लाइसिपस ने भी दिया था ग्रीक में। तो यही चीज़ है कि उस जो पर्सपेक्टिव अभी बहुत इजीली पढ़ लेते हो, अलग-अलग बुक्स में सबने बहुत अच्छे अच्छे तरीके से डिफाइन किया, लेकिन उस समय ऐसा नहीं था और ये चीज़ ब्रुनेल्ची ने एक बैकग्राउंड दिया था, है ना। और एकदम स्टार्टिंग में ये इनके फ्रेंड ब्रुनेल्ची की फ्रेंड थे डोनाटेलो, है ना, मुख्य मूर्तिकार में हम उनको देखेंगे तो उनके साथ भी ये रोम विजिट किए थे। और रोम विजिट करेंगे तो भाई बिल्कुल देखेंगे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं वो लोग। यह फ्लोरेंस के संस्थापक अस्पताल का निर्माण किया था। फ्लोरेंस में अभी भी फाउंडलिंग हॉस्पिटल है, है ना, उसका निर्माण किसने किया था? ब्रुनेल्ची ने किया था। देखिए इस प्रकार की ये आर्क्स बनी गई हैं और ये फ्लोरेंस में है, ब्रुनेल्ची ने इसका निर्माण किया था। Early renaissance architecture के लिए एक मील का पत्थर स्थापित किया था। विथिका वर्ग का सामना करते हुए ठीक सुशोभित कॉरिन्थिनियन कॉलम द्वारा समर्थित एक आर्केड के साथ सामना किया जाता है जो ऊपरी मंजिल को ले जाता है। ठीक है, ये थोड़ा सा हिंदी आपको टफ लगा होगा क्योंकि ये ट्रांसलेट है, लेकिन मैं बता देती हूँ इस तरह की ऊपर ये एक वो थी जिसमें खिड़कियाँ बनी हुई थी। ये ऐसा बता रहे हैं जो कॉलम है वो कॉरिंथीनियन, भूले नहीं होंगे आप, पूरा बताया कॉरिंथीनियन कॉलम क्या होता है, जो third order of the column हमने ग्रीक में देखा, हमने रोम में भी देखा है ना। तो वो सब जो थे है ना, ये ग्रीक वाला है कॉरिंथीनियन कॉलम, वो कॉलम से इस तरह की आर्क बनी गई थी। ये वाली चीज़ इस हॉस्पिटल में हमको देखने को मिली है। पैजी चैपल, ये भी ब्रुनेलेस्की का ही है काम, तो एक छोटी बिल्डिंग है ये, सेंट क्रॉस फ्लोरेंस की चर्च है, ठीक है। सेंट क्रॉस जो है एक चर्च है, फ्लोरेंस में बना गया। इसका जो ऊपर का डोम है ये बनाया था किसने, ब्रुनेलेस्की ने बनाया था। ये क्या है, मीन्स इंटीरियर इसका चोको है और चोकोर पे उनने डोम बनाया था ब्रुनेलेस्की ने। वेस्टिबुल के अग्रभाग पर उन्होंने सभी शास्त्रीय रूपांकनों को लागू किया था। जो इसके आगे भाग है उस उसमें उनने जो भी पुराने मोटिव्स थे उसको अंकित किया था। अब देखिए वो डबल डोम वाली चीज़ को क्या बोलते हैं, कैसे क्या किया था उन्होंने। तो उनने क्या किया, उस डबल डोम कैथेड्रल टाइप की का एक कॉन्सेप्ट बनाया और उसको उनने लागू किया। जो देखिए आपको मैं बताती हूँ, रुको। उसने भवन के गुंबद के निर्माण की समस्या को मचान तथा झूले से बिना, देखिए पहले मचान और झूले बनते थे, ये आपको मैं बताती हूँ। ये देखो, ये हमने गोथिक में पढ़ा था कि इस तरह से डोम खड़ा किया जाता था। कैसे पहले से वॉल्ट्स बनते थे, फिर ऊपर ये वाली चीज़ें बनती थी, है ना, और फिर उसके ऊपर डोम खड़ा किया जाता था। इस तरह से हमने ये वाली चीज़ को डिस्कस बहुत अच्छे से कर रखा है, है ना, कैसे वॉल्ट्स मचान वही बोलेंगे, उनको लेके आप बनाते थे क्या, डोम बनाते थे। लेकिन अब उनने क्या करा, आ, उसको सुलझाया, जिसके लिए एक चापाकार छत के अंदर, मीन्स जो एक चापाकार छत है उसके अंदर दूसरी चापाकार छत, दूसरी चापाकार छत बनाई और बीच में उनने ऐसी सीढ़ियाँ बना दी रिक्त स्थान पे। तो फिर क्या हुआ, उसमें उनको वॉल्स और मचान झूले बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, उन्हें इसको डबल डोम कैथेड्रल मेथड का नाम दिया। और ये जो है स्तंभ बनाते हैं हम, जो मेहराब बना रहे हैं, उसके पर्सपेक्टिव रेशियो में भी बहुत अंतर आ गया और बहुत इजी हो कर दिया उनने। तो उनने साइंस को यूज़ करके और अपने architecture में यूज़ करके इस चीज़ को, इस कला को बहुत सीधा बना दिया। डबल डोम कैथेड्रल मेथड कहा जाता है इसको। एक डोम के अंदर दूसरा डोम बना के और अंदर सीढ़ियों से उसको जोड़ दिया, जिससे कि अलग-अलग वॉल्स, अलग-अलग बोलेंगे कि झूले बनाने की उनको ज़रूरत नहीं पड़ी। तो बहुत बड़ा योगदान था ये उनका और इसलिए ब्रुनेलेस्की का नाम आज भी बड़े-बड़े कलाकारों में लिया जाता है। दूसरा देखते हैं architecture लियोन बैटिस्टा एल्बर्टी, 1404 से 1472।
यह वास्तुशिल्पी थे। यह पहले मध्यकालीन प्रवृत्तियों से प्रेरित था, बाद में वह रोमन विजय द्वारों की भव्यता और दृढ़ता से बहुत प्रभावित हुआ। लास्ट अभी अपन ने इंट्रोडक्शन में जिन आर्टिस्ट की बात करी कि इन्हें शुरू तो ऐसा नहीं किया था, शुरू तो इनने नॉर्मल मध्यकालीन इनसे ही प्रेरणा लेके कर लिया था, लेकिन धीरे धीरे उनको क्या बोलते हैं, रोमन एंशिएंट पीरियड से वो लोग प्रेरणा प्रभावित हुए। फ्लोरेंस में उसने इस प्रकार के कई भवन निर्मित किए जिसमें रोमन स्नानागार मीन्स जो थर्मे थे, थर्मे हम रोमन कला में पढ़ चुके हैं, आपको याद होगा, उसका विस्तार, ग्रीक की जो क्रॉस योजना थी, ये सारी योजनाओं का तथा केवल एक गुंबद का प्रयोग हुआ है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें उनने एक तरह से प्रेरणा ली। रोम में एल्बर्टी का बहुत प्रभाव था। ठीक है, उसने कैपिटोलिनी पहाड़ियों में कई भवन फिर से निर्मित किए। ठीक है, तथा वेटिकन में एक नया पार्श्व और जोड़ा जिस पर बार्जिया टावर बनाया गया। ठीक है, ये सब चीज़ें उनने और फिर से मतलब जो चीज़ें हट गई थी ना उसको फिर से बनाया। रोम ने उस समय जो अन्य अन्य कई नियम उन सब में एल्बर्टी के नियमों का भी अनुकरण किया। मीन्स जो रोम ने उस समय जो नियम बने थे, जो रूल्स बने थे, उसको भी फॉलो एल्बर्टी ने किया। renaissance के आरंभिक वास्तु के इतिहास में एक छतें नगर उर्बिनियो, उर्बिनो नाम का एक जो नगर है वो भी आता है पुराने वास्तु में। पंद्रहवीं शती के मध्य की महत्वपूर्ण भूमिका उन्होंने निभाई है। उर्बिना के ड्यूक राजाओं के संरक्षण में उर्बिना बना था। उसमें प्लाजो डुकेला का निर्माण हुआ जिसकी बहुत प्रशंसा की गई। बुहार में इसका निर्माण कुछ टेढ़ा होने के कारण ख्याली कहा जाता है। इसकी योजना लियोआनो लोरानो ने बनी थी, मीन्स लुसियानो सॉरी लुसियानो लोरानो, उनने जो है इसकी योजना बनाई थी। किसकी? प्लाजो डुकेले ने की। और एल्बर्टी के वास्तु रूपों को ध्यान में रखते हुए इसे पूर्ण करते समय पिएरा डेला फ्रामेस्का की उदात्त लय के अनुरूप ढाला गया था। अन्य वास्तुशिल्पी में ये सब अन्य वास्तुशिल्पी हैं कहाँ के? early renaissance के। ज़्यादा स्टडी डिटेल में उसकी ज़रूरत नहीं है, इसलिए सिर्फ नाम हमने दे दिया है। देखो, पगनो दी लिपो पोर्टुगियानो, पोर्टुगियानो का पहला बोला था मैंने, लूका फसली, ग्यूओनिनो डी डुचियो, डुचियो जो थे मूर्ति निर्माण में भव्यता में प्रसिद्ध थे, मीन्स विशालकाय मूर्तियाँ बनाते थे। फ्रांसिस्को डी सॉरी फ्रांसिस्को डी घेगियो, ये काय में ये भी बहुत फेमस स्कल्प्टर थे और जो उर्बियानो में जो काम किया था, उर्बियानो में प्रांगण बनाए थे काफ़ी अच्छे, है ना। उनकी सर्वोच्च कृति है कोर्टोनाना डे मेडोना डेल कास्टिलानो है, मैं कालसीनानो है जो कि कोर्टोना में है, ठीक है। वेंतुरा वितिनी इनकी सर्वोच्च वास्तु थे church of the Madonna del Umiliana, है ना, church of the Madonna del Umilta, उसमें उनने बहुत अच्छा वास्तुकला काम किया था, ठीक है। ये आपको मीन्स मोस्टली ये याद रखना है कि ये इस समय के वास्तुशिल्पी थे। ये कुछ और है early renaissance के जो बोलेंगे हम वस्तु का वास्तुकला क्या है भाई देखते हैं। यह फ्लोरेंस में है, इसे शास्त्र क्या है, रुसैली पैलेस फ्लोरेंस में है। इसे शास्त्रीय सजावट के साथ अधिक अलंकृत किया गया था। अल्बर्टी कॉल्सीनियम पर सुपर इम्पोज्ड ऑर्डर मीन्स ये जो सुपर इम्पोज्ड ऑर्डर है डोरिक, आयनिक, कॉरिन्थिनियन, इसके साथ इन्हें से प्रेरित होकर इन्हें इसको बनाया था। पहली बार खिड़कियों के बीच पायलटों में महल के अग्रभाग पर बनाया था, मीन्स खिड़कियों के बीच इस तरह के आगे भाग को पहली बार इन्हें बनाया था। ये कौन सा था, रुसेलाई पैलेस। सैन फ्रांसिस्को रिमिनी में जो है, ये क्या है, तो ये देखो ये किस तरह का दिख रहा है, तो ये आपको याद होंगे रोम के जो डिज़ाइन थे उससे ये प्रभावित हुआ है, रोम के आर्क आर्क से प्रभावित हुआ है, है ना। रोमन का विजय चर्च जो है उससे ये बना गया है। सेंट एंड्रिया एट मांटूनिया, है ना, ये भी एक चर्च है मांटुआ में। ये कॉन्स्टेंटाइन और अन्य रोमन इमारतों, बेसिलिका ऑफ कॉन्स्टेंटाइन आपको पता है, भूल गए हो तो बता दूं, रोम की पहली वो बेसिलिका है वो जो वाटर मतलब वो फायर प्रूफ बनी थी, ठीक है। तो वही उससे प्रेरणा है, आप उसको एक बार फ़ोटो देखना तो आपको लगेगा कि हाँ ये बहुत कुछ सेम है, ठीक है। तो ये तो हमारा क्या था भैया, architecture था, पूरा architecture था। लेकिन आज बहुत दिनों में आए हैं तो हम मूर्तिकला को भी कंप्लीट करके ही जाएंगे। तो मूर्तिकला फटाफट देखते हैं, इजी है और बहुत जल्दी जल्दी करेंगे इसको, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है और ना भारी भरकम नाम है, ऐसे नाम है कि याद रहेंगे और एग्ज़ाम भी क्वेश्चन बहुत बनते हैं इससे, ठीक है। तो पंद्रहवीं सदी के आरंभ में, मतलब चौदह सौ एक का समय बिल्कुल, फ्लोरेंस के शिल्पी संघ में एंड्रिया पिसानो, एंड्रिया पिसानो को भूले तो नहीं हो ना, है ना, उनने जो दरवाज़ा पीसा में काम किया था, देखो उनने भूले तो नहीं हो ना गोथिक का टाइम के। तो एंड्रिया पिसानो द्वारा जो निर्मित दरवाज़ों की जोड़ी बनाई थी बैप्टिस्ट्री के लिए, उसी का मीन्स ब्रॉन्ज के इनको वो बनवाने थे, दरवाजे बनाने थे, है ना, गेट्स की जोड़ी बनवानी थी। तो उसके लिए उनने क्या करा, एक कंपटीशन रख दिया इनको, मीन्स जो बैप्टिस्ट्री के लिए दरवाजे बनाने थे तो उसके लिए कंपटीशन रख दिया। आर्टिस्ट तो काफ़ी अच्छे अच्छे थे, बढ़िया, तो बोले कौन बनाएगा, बेस्ट चाहिए। तो उसके लिए उन्हें ब्रॉन्ज के दरवाजे बनाने के लिए कंपटीशन रखी, ठीक है। उसका विषय क्या था, ईसा का बलिदान, ठीक है। विषय अभी भी वही चल रहा है भाई, थोड़ा बहुत तो, ठीक है। तो ईसा के बलिदान ये इनका विषय था और उसके लिए इनने कंपटीशन रखा था। कब रखा था, 1401 में। ये सब याद रखो थोड़ा। प्रतियोगी अब कौन कौन थे उसमें, तो फिलिप्पो ब्रुनेल्ची पढ़ चुके हो जिनको, लोरेंजो गिबर्टी पढ़ने वाले हो जिसको, Jacopo della Quercia, Francesco da Valdobbiadene, Nicola da Piera Lamberti, Nicola da Oronzo, Simone da Calo. देखो ये मैंने आप लोग को वो तो बता दिए, क्या प्रतियोगी तो बता दिए, लेकिन याद कौन रहता है, याद किसको रखते हैं, याद रखते हैं फाइनलिस्ट को। तो फाइनलिस्ट कौन थे, फिलिप्पो ब्रुनेल्ची और गिबर्टी। तो धमासान <laughs> ऐसे बोलूँगी नहीं, सच में नहीं हुआ था, लेकिन धमासान युद्ध हुआ था सबके बीच में और आखिरी में फाइनलिस्ट कौन बचे थे, फिलिप्पो ब्रुनेल्ची, ब्रुनेल्ची और गिबिट, गिबर्टी। एल्बर्टी, अगर एल्बर्टी आता है तो एल्बर्टी इस प्रतियोगिता में नहीं थे। नाम दोनों के ऐसे हैं, एल्बर्टी गिबर्टी, तो कंफ्यूज बहुत मैं तो बहुत हुई हूँ, तो आप मत होना। गिबर्टी और ब्रुनेल्ची जहाँ दिखे तभी टिक करना, ये दोनों ही फाइनलिस्ट थे। एल्बर्टी तो इस आ, क्योंकि वो मूर्तिकार में उन्होंने कम काम किया है, वास्तुकला ही किया है, तो वो तो इसमें थे भी नहीं। ब्रुनेल्ची और गिबर्टी फाइनल थे और जीते कौन थे, 1402 में लॉरेंजो गिबर्टी। मीन्स किसका आ, किसका दरवाज़ा लगा था, तो गिबर्टी का दरवाज़ा लगा था, ठीक है। अब एक बार देख लेते हैं, ये फाइनलिस्ट के काम है, देखो अच्छे से देखना, हम भी तो देखते हैं, मीन्स अपन कहीं भी पुरस्कार लगता है तो देखते हैं ना, तो यही देखेंगे। तो गिबर्टी का क्या था, सेक्रीफाइस ऑफ आइसैक, ये इस प्रकार का ये था, ये दरवाज़ा बना हुआ है। क्या है, गिबर्टी ने निम्नोत्कीर्ण दृश्य में छाया, देखो डार्क लाइट और शेड दिखाया है उन्होंने इस चीज़ में। लो रिलीफ है, है ना, रिलीफ का काम किया है, लेकिन इसमें इन्हें ब्रॉन्ज का है, ये माध्यम ब्रॉन्ज है, और light and light and dark shade को उनने बहुत अच्छे से इसमें बताया है। आकृतियों में गंभीरता के साथ साथ आधुनिक रुचि का भी संकेत दिया गया है। मीन्स गंभीरता तो है लेकिन मॉडर्न मतलब एक रुचि दिखे वो भी दिया गया है। देने वाले अलंकृत लावण्य का अंतिम गोथिक से समन्वय दिखाया गया है, ठीक है। तो ये गिबर्टी का था और ये वाला ब्रुनेल्ची का था। थोड़ा क्लियर मिल नहीं पाया है तो इसमें फ्लैटनेस है, इतना डार्क लाइट शेड नहीं है जितना कि इसमें था, देख रहे हैं। और इसी प्रकार से ये दरवाज़ा जो है ये बनाया था ब्रुनेल्ची ने। दोनों का टॉपिक क्या था, ईसा का बलिदान, सेक्रीफाइस ऑफ आइसैक। कब हुआ था, एक बार और रिकॉल करो, कब हुआ था? 1401 में हुआ था कंपटीशन, 1402 में मतलब वो डिक्लेयर हुआ होगा, और 1402 में विजेता कौन रहे थे? गिबर्टी रहे थे, ब्रुनेल्शी सेकेंड आए थे, ठीक है। अब देखिए लोरेंजो गिबर्टी के बारे में ही देख लेते हैं थोड़ा सा बढ़िया से। लोरेंजो गिबर्टी मूर्तिकार 1378 से 1455 ये टाइम था उनका। किसका? लोरेंजो गिबर्टी का। ये ब्रुनेल्शी से छोटा था, ब्रुनेल्शी से आप देख चुके हैं, ब्रुनेल्शी को पढ़ चुके हैं, वो पहले के टाइम के थे, उनसे छोटे थे, लेकिन डोनाटेलो और मासाचियो से बड़े थे। डोनाटेलो आगे पढ़ोगे, ठीक है। ये कार्यशाला स्थापित की थी, मीन्स उन्हें वर्कशॉप करते थे, और दरवाज़ों की पहली जोड़ी, वो तो आपको पता ही है, देखो ये जोड़ी जो है पहली 1403 से 24 के बीच में बनाई और दूसरी जोड़ी 1425 से 52 के बीच में तैयार करी। ये ब्रॉन्ज दरवाज़ों की किसने? ब्रिन सॉरी गिबर्टी ने। और इसके साथ इनके साथ और भी कलाकारों ने काम की थी, क्योंकि इन्हें एक कार्यशाला खोली, वर्कशॉप खोली, ठीक है। तो पहली जोड़ी बनी तो इस समय बनी, 1402 में विनर डिक्लेयर हुए, और 1403 से 24 में पहली जोड़ी बनाई और 25 से 52 में दूसरी जोड़ी बनाई। इनने इनके इस दरवाजे को क्या कहा जाता है? डोर ऑफ पैराडाइज, स्वर्ग का दीवार द्वार। स्वर्ग का दीवार द्वार किसने बनाया है? तो लोरेंजो गिबर्टी ने बनाया है। ये इस तरह का देखिए 10 पैनल का दरवाज़ा था और इस एक एक में इस तरह की लो रिलीफ मेथड से काम किया गया था। और देखें थोड़ा सा काम इनका, तो सेंट जोन का sculpture बनाया 1414 में। ये काम तो कर लिया, दीवारों वाला दरवाज़ों वाला तो चलता था, लेकिन ये लाइन से देखते हैं 1414 में क्या किया, आ, सेंट जोन का sculpture बनाया। ये देखो आप कितना सुंदर है ना, आ रही है इसमें प्रभाव ग्रीक और रोम की, बिल्कुल आएगी, आ ही रही है। 1417 में इस तरह की उनने दो बैप्टिस्ट्री के लिए दो रिलीफ बनाई सिएना की, सिएना की बैप्टिस्ट्री के लिए। देखिए सिएना पिसा में Picasso, sorry Pisano, Giovanni Pisano, इनका भी काम अपन ने देखा था, इसी प्रकार का थोड़ा सा था। तो वही काम 1417 में किसने किया? गिबर्टी ने किया, सिएना में किया, दो इस तरह की बैप्टिस्ट्री तैयार की थी। फिर 1418 में आ, एक मिनट, हाँ, 1418 में, 17 में वो किया, 1418 में फ्लोरेंस की कैथेड्रल के लिए भी रिलीफ बनाया, उसका फ़ोटो मुझे नहीं मिल पाया। 1419 से 22 में सेंट मैथ्यू की मूर्ति बनाई। ये आप देख सकते हैं किस तरह से ये इसके अंदर बहुत सुंदर सी मूर्ति आपको दिख रही है। तो ये आर्ट, ये काम था हमारे गिबर्टी का। लेकिन डोनाटेलो ये भी एक बहुत महान मूर्तिकार थे। मूर्तिकला अधूरी है अगर हम डोनाटेलो के बारे में स्टडी नहीं करेंगे। 1386 से 1466, ठीक है, इनसे गिबर्टी से छोटे थे, फ्लोरेंस के प्रथम महान शिल्पी थे ये। और माइकल एंजेलो से पहले पंद्रहवीं सदी का सर्वाधिक प्रभावशाली मूर्तिकार थे। माइकल एंजेलो से पहले, मतलब जब माइकल एंजेलो तब इनके बाद, इनका जन्म बाद का है ना, लेकिन उससे पहले बहुत प्रभावी मूर्तिकार डोनाटेलो थे। उसने गिबर्टी की कार्यशाला में भी शिक्षा ली थी, गिबर्टी से छोटे हैं तो, और दरवाजे की जो पहली जोड़ी थी, मतलब जो 1403 से 24 तक की जो बनी थी, उसमें 3 से 6 तक इनने काम किया था। इनके प्रमुख शिष्य मैकलेज, मैक्लोजा, मैक्लोजा नहीं मैकलेजो है ना, मैकलेजो को कहा जाता है, गलती से लिख दिया, मैकलेजो के बारे में आगे पढ़ेंगे, वो इनके प्रमुख शिष्य कहलाते हैं। डोनाटेलो ने कांस्य ढलाई, स्मेल्टिंग, कांस्य ढलाई जो ब्रॉन्ज कास्टिंग है उसका स्मेल्टिंग मेथड से यूज़ किया और उसका बहुत प्रचार भी किया, और यही कारण है इटली में बहुत सारी छोटी बड़ी कांस्य प्रतिमा मिलती है, क्योंकि डोनाटेलो ने उसमें काम किया है भाई। ठीक है, अब ये देख लो थोड़ा सा डोनाटेलो का बहुत इंपॉर्टेंट और बढ़िया सा ध्यान रखना, डोनाटेलो ने डेविड बनाया है, माइकल एंजेलो ने डेविड बनाया है, ठीक है। और अब देखो sculpture of David by marble, marble से भी बनाया था 1408 से 9, इस समय जो है ये वाला मार्बल का स्टैच्यू डेविड का बनाया था। किसने? इसने, कौन? अपने डोनाटेलो ने। एक याद रखने का है कि जिसमें इस तरह से कपड़े वगैरह रैप किए गए हैं जिस मार्बल के स्टैच्यू में, वो वाला स्टैच्यू डोनाटेलो का बनाया गया है, और जो न्यूड स्टैच्यू है वो वाला माइकल एंजेलो का हम देखेंगे मार्बल वाला, ठीक है। और ब्रॉन्ज वाला तो अलग ही है, 1440 में ब्रॉन्ज का स्टैच्यू डेविड का किसने बनाया था? डोनाटेलो ने बनाया था, और ये ये है, ठीक है, अच्छे से देख लो इसको। तो ये दो अंतर है। देखिए ब्रॉन्ज के sculpture में आपको रोमन थोड़ा सा उसका प्रभाव देखने को मिलेगा, बट ये न्यूड फॉर्म में है और मार्बल वाला में न्यूड नहीं है, कप वस्त्र है। सेंट मार्क की मूर्ति फ्लोरेंस में, ये भी डोनाटेलो ने बनाई है, देखिए बहुत सेम है ना। सेंट जॉन द इवेंजलिस्ट, ये भी डोनाटेलो ने बनाई है। मैरी मैगडेलेनस ब्रॉन्ज का ये वाली कृति देखो कितनी सुंदर है, वो पंद्रह सौ चौदह सौ पचपन में मैरी मैगडा मेगाडेलन, मेगाडेलन बोलते हैं, वो किसने? डोनाटेलो ने बनाई है। इनकी अन्य कृतियाँ और देखो तो Saint George Lunates in Saint Lorenzo, feast of Herod, life of Saint Anthony, Judith and Holofernes, यही Mary Magdalene, altar of Saint Jacopo in Pistoia cathedral, ये सारी कृतियाँ जो है डोनाटेलो की है। आगे देखें एनुसिएशन। एनुसिएशन डोनाटेलो का ये मैंने बाद में लिया था, भूल गई थी। तो एनुसिएशन जो घोषणा उस तरह की, देखिए एनुसिएशन का तो बहुत सारा, एनुसिएशन इज़ द टॉपिक जो कि बहुत लोगों ने बनाया है। हम जो गोथिक से पढ़ रहे हैं, ग्रीक से पढ़ रहे हैं, रोम ग्रीक सब में हमने देखा कि एनुसिएशन टॉपिक में बहुत काम किया है ना। तो ये एक डोनाटेलो ने भी बनाया है। ये एक ऐसा है थोड़ा, कहाँ पे ये पहले सुन ले, सेंटा क्रोचे, सेंटा क्रूज, क्रोचनी, फ्लोरेंस में सेंटा क्रूज जो है वो चर्च में ये वाला एनुसिएशन बना गया है। किसने बनाया है? डोनाटेलो ने बनाया है। और ये देख के ये समझते हैं, देखिए अब आप चीज़ देखिए तो इसमें आपको डार्क शेड दिखे, डार्क लाइट शेड दिखेंगे। दूसरी चीज़ ये इसको देख के ये है कि ये वर्जिन मैरी को गॉड ने अपना दूत भेजा था और अपने पास बुलाने के लिए, इस तरह का, इस तरह का कुछ है, मैंने पढ़ा है और मैं इतना क्लियरली नहीं बोलूँगी, लेकिन ऐसा है। तो वो जो फेस पे एक्सप्रेशन था उनको लेके जाने का और इस तरह से, तो बहुत ही सौम्य और बहुत ही बढ़िया सा इस तरह का कॉम्पोजिशन यहाँ क्रिएट है। ये इसी को कहते हैं एनुसिएशन वाली चीज़ की। ये और है गटामेलाटा, डोनाटेलो का बहुत अच्छा फाइन वर्क है। इस तरह के घोड़े एक दो स्टैचूज इनने बनाए हैं। ब्रॉन्ज से, कांस्य प्रतिमा है ये। क्या है? एक घुड़सवार की प्रतिमा है, एक उच्च अंडाकार आधार, मतलब ये ओवल बेस में खड़ी पदुकाएं, क्या है? गैटल मेल्टा में सेंट एंटोनिया के बेसिलिका के वर्ग में है। सेंट एंटो, एंटोनियो इन पेडुआ, ये प्लेस है सेंट एंटोनिया इन पेडुलिया, इसका ये गटामेलेटा है। किसने बनाया गैटामेलेटा? डोनाटेलो ने बनाया है। दूसरा क्या है? The mule before the horse, मेजबान से पहले खच्चर। ये हिंदी का मुझे नहीं पता है, मुझे ये पता है the mule before the host. ये किसने बनाया है? ये एक ब्रॉन्ज रिलीफ है। कहाँ पे है? ये भी पडुआ में है, सेंट एंटोनियो में। किसने बनाया? डोनाटेलो ने बनाया। इस तरह का बारीक बारीक मूर्तियों का बहुत बड़ा कंपोजिशन है ये। आ, किसने बनाया? डोनाटेलो ने। हेरोड का जो फीस्ट, ये भी ब्रॉन्ज sculpture है, सिएना के कैथेड्रल का है। आ, ये भी किसने बनाया है? डोनाटेलो ने बनाया है। माइकलोजो, जिसका बारे में अभी बात की थी अपन ने, डोनाटेलो के खास शिष्य, उनको भी पढ़ लेते हैं। ये वास्तुकार के रूप में अधिक विख्यात थे और गिबर्टी और डोनाटेलो के साथ काम कर रहा है। काम करा मीन्स उनका वो भी है, अनुयायी भी हैं, लेकिन साथ में तो काम करेंगे ही ना, तो इनके साथ काम किया है। गुरु डोनाटेलो थे इनके।
गिबर्टी के साथ कांस्य दीवारों पर 1417 में काम किया है। देखो सभी ने काम किया है गिबर्टी के साथ, इतना लंबे दो दो समय के जोड़ी बनाई थी उनने, 1406 से 24 और फिर 25 से 56 अलग, तो इतना टाइम में तो भाई बहुत आर्टिस्ट काम कर ही लेंगे, तो इनने भी काम किया है, ठीक है। कब किया है? 1417 में किया है। लेकिन अरागाजी स्मारक का अधिकांश मूर्ति शिल्प, एक अरागाजी स्मारक है, उसमें बहुत सारी मूर्ति शिल्प की रचना की। दूसरी चीज़, फ्लोरेंस के सिल्वर अल्तार हेतु उसने शिल्प की रचना की। ये जो सिल्वर अल्तार है इसमें उनने, फ्लोरेंस में है ये, उसमें इनने शिल्प की रचना करी। ये बहुत मेरे को क्लियर नहीं मिल पाया, लेकिन इसके अंदर बहुत सुंदर से आप देख पा रहे हैं, बहुत बारीक काम है और बहुत बढ़िया काम है। इसका काम माइकल एंजलियो, माइकल लेजो ने किया है, हम्म, माइकल लेजो ने। वेरोचियो, इनका नाम कोई नहीं भूल सकता, चौदह सौ तिरपन से 88 का टाइम है। फ्लोरेंस के चित्रकार, मूर्तिकार और स्वर्णकार, ये तीन हैं, ये तीन है मतलब ये तीन में काम किया है, ठीक है। वो डोनाटेलो के शिष्य थे, देखिए याद रखना ये, डोनाटेलो, वेरोचियो, लियोनार्डो, ये एक के बाद एक, मतलब फ्लो चार्ट है ये। डोनाटेलो के शिष्य वेरोचियो और वेरोचियो के शिष्य लियोनार्डो, लियोनार्डो के गुरु वेरोचियो और वेरोचियो के गुरु डोनाटेलो। और डोनाटेलो के डेथ के बाद फ्लोरेंस के ये चीफ स्कल्प्टर बन गए थे डेथ के बाद। उनने अलंकृत काम ज़्यादा किया और मानवाकृतियों में कोमल रेखा और वैकल्पिक छाया प्रकाश व्यवस्थित किया। वेरोचियो का, कार्यशाला भी चलाते थे, मीन्स वही वर्कशॉप जैसे कि गिबर्टी ने खोली थी और उसके साथ फिर उनने आ, काम किया आर्टिस्टों ने, आ, वैसे ही इनने भी किया। और आपको पता है द महान लियोनार्डो विंसी के गुरु के नाम से वेरोचियो जाने जाते हैं। कोलोनाई, जैसा कि अभी हमने डोनाटेलो का भी एक देखा, इस तरह की ब्रॉन्ज प्रतिमा कहाँ के फ्लोरेंटाइन के राजकुमार की प्रतिमा किसने बनाई थी? हमारे वेरोचियो ने बनाई थी, ठीक है। और भी मूर्ति शिल्प हैं, मैनो the Fiesole, Giovanni di Pisa, Bartolomeo Bellomeano, Domenico di Paris, Gagini Angelo. ये मैंने यूं ही लिखा है, इतना लोड इसमें लेना ही नहीं है क्योंकि मुझे भी ढंग से याद नहीं है, सीधी बात है। तो ये हमारे मूर्ति शिल्प थे, उतना पढ़ लोगे तो भी बहुत हो जाएगा, और हो सकती है बहुत चीज़ें मुझसे छूट गई हो तो वो भी आप दूसरी जगह से भी पढ़ सकते हैं दूसरी बुक में। वैसे तो बहुत कुछ हो गया है, है ना। अब जो हमारा अगला आएगा चित्रकला आएगा, उसमें सब पढ़ेंगे, मासचियो पढ़ेंगे, है ना, और जो आर्टिस्ट हैं वो पढ़ेंगे, और हो सकता है कि थोड़ा बहुत ले हाई renaissance को भी स्टार्ट कर दें, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करूँगी कि अब अपना कंटिन्यूटी डेवलप कर सकूँ, और इसलिए इतना बड़ा आज का वीडियो मैंने दे दिया है। अच्छे से पढ़ना, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, जल्दी एग्ज़ाम notification आने वाला है, हम फॉर्म भरेंगे और अपने गोल में सक्सीड होंगे। थैंक यू सो मच दोस्तों, wish you a very all the best for the future.